hello friends, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप स्नैपचैट का इस्तेमाल करते हैं पिक्चर्स लेने के लिए, इमेजेस खींचने के लिए, तो यहाँ पर उन इमेजेस को कैसे आप अपने मोबाइल की गैलरी में save कर सकते हैं, उनको export कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स होता क्या है, जब भी आप स्नैपचैट के अंदर फोटोज़ को क्लिक करते हैं तो आपकी जो फोटोज़ होती हैं वो डायरेक्ट आपकी गैलरी में save नहीं होती हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि कैसे आप उन फोटोज़ को गैलरी में ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि कैसे आप उन इमेजेस को गैलरी में save कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना स्नैपचैट का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो कैमरा होता है वो डायरेक्टली ओपन हो जाता है। यहाँ पर मैं एक पिक क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर, ताकि उस इमेज को मैं आपको गैलरी में save करके दिखा सकूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इमेज को कह सकते हैं एक क्लिक कर लेता हूँ। ये जो इमेज आप देख पा रहे हैं सामने, इसको मैंने क्लिक कर लिया है और इसको मैं save कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इमेज है वो save हो चुकी है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि आप जहाँ से पिक को क्लिक करते हैं उसके बगल में एक आप ऑप्शन देख सकते हैं, गैलरी टाइप का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। इसमें जब आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो फोटोज़ आपने स्नैपचैट से खींची हैं वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब आपको क्या करना है कि आपको जिस भी इमेज को अपनी गैलरी में save करना है उस पर आपको होल्ड करके रखना है, उसको सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको होल्ड किया और ये इमेज मेरी सेलेक्ट हो चुकी है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स नीचे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन है export का। जी हाँ फ्रेंड्स, इस export वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, camera roll and other apps. इसमें जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है कैमरा रोल, इस पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स मैंने क्लिक कर दिया है और अब आप देख सकते हैं कि ये जो इमेज है मेरी ये export हो चुकी है मेरे मोबाइल का जो गैलरी है उसके अंदर। मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। अब मैं आपको गैलरी में जाके ये देखिए फ्रेंड्स, जो पिक्चर मैंने क्लिक किया था वो मेरे mobile gallery में आ चुकी है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आप स्नैपचैट की जितनी भी इमेजेस को आप करना चाहें अपने मोबाइल की गैलरी में save कर सकते हैं आसानी से।